अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel student life. आज मैं आपके साथ Sta100 की gdb का solution शेयर करूंगी। 17 जून 2020 इसकी लास्ट डेट है और इसका क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। Find the number of distinct permutations of the letter of the word cheerlessness. आपको वर्ड दिया गया चेयरलेसनेस का, आपने इसकी डिस्टिंक्ट परम्यूटेशन फाइंड आउट करनी है। अब इसका मेथड क्या है, सबसे पहले आपको इसमें फॉर्मूला एक लिखना है। फॉर्मूला आपको याद होगा तो आपके लिए ईजी होगा। फॉर्मूला क्या था, x is equal to n factorial over p factorial into q into r। और इसको आप इस वे में भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें जो वर्ड है चेयरलेसनेस, आपने उसके लेटर काउंट करने हैं। तो उसमें एस कितनी दफ़ा रिपीट हुआ है, 4 टाइम्स, ई कितनी दफ़ा रिपीट हुआ है, 4 टाइम्स, और बाकी जो लेटर हैं C R L H N ये सब 1 1 टाइम रिपीट हुए हैं, ठीक है। उसके बाद जब आपने इनको टोटल किया तो आपके पास इनका टोटल सम अप क्या आ गया, 13 आ गया, ठीक है, 13। और उसके बाद आपने इसको फॉर्मूला में पुट करना है। फॉर्मूला में जब आपने पुट किया तो ऊपर जो वैल्यू आ रही थी मेन एन वो 13 थी, और बाकी जो उसकी सेकंड में जो वैल्यूज़ आ रही हैं वो क्या क्या आ रही थी आपने वो सब पुट करनी है। वो क्या थी, 4 into 4 into 1 1 1 1 1। अब 13 का फैक्टोरियल जब इसको आपने लिया, फैक्टोरियल में कन्वर्ट कर दिया और 4 इंटू 4 फैक्टोरियल को आपने कन्वर्ट कर दिया इसको, ठीक है। उसके बाद जब आपने इसका फैक्टोरियल लेना है तो आप क्या करते हैं, आप 13 से लेके 4 तक इसको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी वैल्यू जो है वर्ड्स की कैलकुलेशन की वो 4 तक जा रही थी, तो आप इसको 4 तक लेके जाएंगे, यानी 13 into 12 into 11 into 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 over 4 into 4, ठीक है। अब आपने इसको सॉल्व करना है। उसके बाद जब आप इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे और फिर डिवाइड करेंगे तो आपके पास ये राइट आंसर आ जाएगा। अब कैलकुलेशन आपने ज़रूर चेक करनी है, प्लीज़ कैलकुलेशन ज़रूर चेक किया करें। अगर कोई मिस्टेक हो तो आपको पता चल जाती है, समटाइम कैलकुलेशन में मिस्टेक आ जाती है। तो जब भी फाइनलाइज करने लगे अपनी फ़ाइल को, अपने आंसर को, तो कैलकुलेशन ज़रूर किया करें। उसके बाद मेथड भी एक दफ़ा चेक कर लिया करें ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। उम्मीद आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। उसके अलावा मैंने फेसबुक के पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां से उसको फॉलो कर सकते हैं और उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।